हेलो बच्चों, मैं VIPUL KUMAR PANDEY गुरुकुल क्लासेज के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए त्रिकोणमिति का एक विशिष्ट भाग जिसका नाम है ऊंचाई दूरी लेकर आया हूँ, जिसका यह पहला भाग है और इसे ध्यान से देखिएगा क्योंकि पहले भाग में जितने भी मैं क्वेश्चन कलेक्ट किया हूँ बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें N.T.P.C GROUP D के लिए जो RAILWAY में त्रिकोणमिति का एक भाग पूछा जाता है, जिसको मैं पहले भी प्रैक्टिस करा चुका हूँ और आज मैं आप लोगों के लिए ऊंचाई दूरी का यह भाग लेकर आया हूँ। तो जल्दी से आप लोग इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और जो भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे अब रेगुलर वीडियो आपको मिलती रहे। ठीक है, आइए अब टॉपिक पे चलते हैं। ये क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है आपके सामने। शुरुआत हम लोग पहले क्वेश्चन से करते हैं। हाइट एंड DISTANCE में मैं कुछ आपको बता देता हूँ कि कैसे इसको हम लोग डील करते हैं। देखिए, अभी तक जो हम लोगों ने पढ़ा है वो क्या पढ़ा है कि एक पाइथागोरस का प्रमेय क्या होता है, ये हम लोगों ने पढ़ा है। ठीक है, जिसमें हम लोगों ने क्या देखा कि अगर ये कोण है तो कोण के सामने की भुजा हमारी क्या कहलाती है, लंब कहलाती है। कोण के सम्मुख भुजा लंब कहलाती है, जिस पर कोण बना होता है वो आधार कहलाता है, और ये 90 अंश के सामने वाली भुजा क्या कहलाती है, कर्ण कहलाती है। ये तो पाइथागोरस का प्रमेय था, जिसमें आपको बताया गया कि किसी समकोण त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा का वर्ग शेष दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। इस बात को हमको सबसे पहले समझना है। और अगर आपको साइन थीटा कॉस थीटा का लाल बटे कक्का से आपको याद नहीं है तो भी दिक्कत होगी यहाँ पर। तो कुल मिला के त्रिकोणमिति का ये एप्लीकेशन है, जो आप लोगों ने अभी तक पढ़ा है त्रिकोणमिति, उसका क्या है, ये एप्लीकेशन है। और इसमें अब हम जब बात करेंगे तो जैसे मान लीजिए कोई चीज़ ऊपर है, देखिए जहाँ से आप देख रहे हैं, ये मान लीजिए आपकी आंख हो गई, आपकी आंख के क्षैतिज, ये कौन सा तल है, क्षैतिज।
क्षैतिज तल है। जब आपको ऊपर शीर्ष पे देखना है, इसको देखिए जो सबसे ऊपर वाला भाग होता है उसको हम क्या बोलते हैं? शीर्ष। और जो सबसे नीचे वाला भाग होता है उसको हम पाद बोलते हैं। पाद माने पैर भी होता है। तो अब यहाँ से जैसे ही हम ऊपर देखना शुरू करेंगे तो ये ऊपर देख रहे हैं तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग? उन्नयन कोण, उन्नतांश या उन्नयन, उन्नयन कोण। उन माने उठना होता है, ऊपर उठना, और नीचे झुकना जो होगा वो क्या होगा? अवनमन कोण। क्षैतिज से जो कोण नीचे की ओर झुक गया उसे क्या बोलेंगे? अवनमन कोण, अवनमन कोण। दो बात याद रखिएगा, त्रिकोणमिति की ये बेसिक बातें आपको पता है, साइन थीटा कॉस थीटा के बारे में पता है, और इधर आप उन्नयन कोण और अवनमन कोण को समझ लिए हैं, उन्नयन कोण और अवनमन कोण को समझ लिए हैं, तो ये आप समझ लिए ऊंचाई दूरी आपका हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, बेसिक में आप ध्यान दीजिएगा कि हमेशा आपका फिगर सही बनना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊंचाई और दूरी, हाइट एंड डिस्टेंस। यहाँ आपकी आज बात होगी ऊंचाई और दूरी, हाइट एंड डिस्टेंस, ये टॉपिक है। आइए उन्नयन कोण और अवनमन कोण से रिलेटेड पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ध्यान से देखें। पहला क्वेश्चन है, यदि किसी ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया खंभे की ऊंचाई से कणी में तीन गुना हो तो सूर्य का उन्नयन कोण कितने डिग्री का होगा? ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और चलिए समझते हैं। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, जिसमें ये कहा गया है कि यदि किसी ऊर्ध्वाधर खंभे की छाया खंभे की ऊंचाई से, तो चलिए एक ऊर्ध्वाधर खंभा बनाते हैं। एक खंभा मान लीजिए ये है, ये खंभा है आपकी, जिसकी ऊंचाई हम ऊंचाई मान लेते हैं एच। क्या मान लेते हैं? एच।
ऊंचाई एच मान लीजिए, खंभे की ऊंचाई से कणिम तीन गुना हो, यानी इसकी परछाई कहाँ बनेगी, खंभे की यहाँ बनेगी। तो मान लीजिए यहाँ से कोण इसका क्या है, थीटा है, और यहाँ उसकी छाया बन रही है, तो सूर्य कहीं यहाँ रहा होगा, सूर्य यहाँ रहा होगा, तो इसकी छाया ये बन रही है, ए बी इसकी छाया होगी, सी ऊंचाई एच है। तो कहा जा रहा है कि खंभे की ऊंचाई से कणी में तीन गुना है, तो ये इसकी छाया क्या होगी, कणी में तीन एच। अब ध्यान दीजिए कि सूर्य का उन्नयन कोण कितने डिग्री का होगा, यानी ये थीटा पूछ रहे हैं। तो सिंपल सी बात है कि tan थीटा का मान क्या होगा, लंब बटे आधार, करणी में तीन एच, तो एच से एच कैंसिल हुआ, एक बटा करणी में तीन। तो आप ध्यान दीजिए कि tan थीटा का कितने अंश का मान क्या होता है, एक बटा करणी में तीन होता है, तो tan तीस अंश का मान होता है। क्यों, tan तीस अंश का, तो थीटा का मान आपको दिख गया तीस डिग्री। तो पहला जवाब ये ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। आशा करता हूं सबको समझ में आ गया होगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, Question number two. Question number two में आपको ये बताया गया है, हम्म, ध्यान से क्वेश्चन देख लें। क्वेश्चन नंबर टू ध्यान से देखें। हम्म, मेरा चेहरा साफ नहीं आ रहा है इसलिए मैं इसको बंद कर दे रहा हूँ कैमरे को, और आप लोग देखिएगा। हाँ, ये क्वेश्चन नंबर टू आपके लिए है। चलिए, सूर्य का उन्नयन कोण उस समय कितने अंश का होगा जब खंभे की छाया उसकी ऊंचाई के बराबर होगी। तो सबसे पहले तो खंभे को बना लिया जाए, और इस खंभे की ऊंचाई जितनी होगी उतनी ही उसकी छाया होगी। एच ऊंचाई मान लेते हैं और एच ही उसकी छाया है, और नब्बे डिग्री ये बना रहा है। चलिए, तो अगर हम इससे कहें कि ऊंचाई दोनों की ऊंचाई और उसकी छाया बराबर है, तो tan थीटा बराबर क्या बनेगा, जल्दी से देखें। tan थीटा क्या होगा, लंब बटे आधार यानी एच बटे एच, इस टाइम में एक होगा, और एकमात्र tan पैंतालीस डिग्री है जिसका मान क्या होता है, एक होता है, तो इसलिए थीटा का मान क्या होगा हमारा, पैंतालीस डिग्री। बहुत जबरदस्त।
क्वेश्चन इतने आसान होते हैं ऊंचाई दूरी के कि आप तुरंत कर लेंगे। बस अंतर क्या है कि आप उस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें। ऊंचाई दूरी से आसान क्वेश्चन आपको कभी मिलेगा नहीं। ये रहा तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है ये। यदि कोई खंभा 12 मीटर ऊंचा है तो सबसे पहले तुरंत खंभा बनाइए। ये खंभा 12 मीटर ऊंचा है और पृथ्वी पर चार दशमलव चार कणी में तीन, चार कणी में तीन उसकी छाया बनती है, ठीक है। तो ये कोण बन गया। तो सूर्य का उन्नयन कोण कितना होगा? सूर्य का उन्नयन कोण निकालने के लिए हम क्या करेंगे, टेन थीटा की बात करेंगे। और टेन थीटा क्या होता है, लंब बटे आधार, यानी बारह बटे चार कणी में तीन, चार तीन बारह, तीन को क्या लिख सकते हैं, कणी में तीन, कणी में तीन बटा कणी में तीन। तो ऐसे कणी में तीन, कणी में तीन कट गया, बचा क्या, कणी में तीन, और इस कणी में तीन का मान होता है टेन साठ डिग्री, अर्थात ये कोण थीटा कितना आ गया आपका, साठ डिग्री। क्या कह रहे हैं, अगले प्रश्न पे आते हैं। आप लोग कमेंट करते रहिएगा, जो भी इसके जवाब होंगे आपके कमेंट करते रहिए। आइए चौथे क्वेश्चन पे आते हैं। चौथा क्वेश्चन है, किसी मीनार की परछाई लंबाई के, हाँ तो पहले तो मीनार बना लिया जाए। सब में समकोण त्रिभुज बन रहा है, आप देख ही रहे हैं। मीनार की परछाई की लंबाई मीनार की लंबाई से कणिम तीन गुना है। तो अगर ये h है, अगर ये ऊंचाई क्या है, h है, तो मीनार की परछाई कितनी हो जाएगी, h करणी में तीन, क्योंकि उसकी कितनी गुना है भाई, करणी में तीन गुना है। सीधा सिंपल सा फंडा है। मान लीजिए ये ए बी सी है, जिसमें बी सी क्या है, मीनार, हाँ तो टेन थीटा। अब आप सोच रहे होंगे हर बार टेन थीटा क्यों ले रहे हैं, कॉट थीटा क्यों नहीं ले रहे हैं, तो आप कॉट थीटा ही ले लीजिए, बस ये दोनों भुजाएं आनी चाहिए, ये भुजा और ये भुजा, यानी लंब और आधार आना चाहिए। तो यहाँ से लंब क्या हो गया एच, और आधार क्या हुआ एच करणी में तीन, तो एच एच कैंसिल, एक बटा करणी में तीन, और एक बटा करणी तीन जब जब आता है वो टेन तीस डिग्री का मान देता है, यानी हमारा कोण कितना हो जाएगा तीस डिग्री। क्या भाई, तो ऑप्शन नंबर बी इसका
सही जवाब होगा।
आइए पांचवें प्रश्न पे आते हैं। पांचवा प्रश्न है, हम्म, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। किसी मीनार की ऊंचाई 50 कणी में 3 मीटर है, मीनार के आधार से 50 मीटर की दूरी पर उन्नयन कोण क्या होगा? अगर हम देख लें यहाँ से पांचवा क्वेश्चन, किसी मीनार की ऊंचाई, तो सबसे पहले तो हम मीनार बना लेते हैं, बहुत ही आसान तरीके से मीनार का निर्माण कर लेते हैं। और 50 कणी में 3 इसकी ऊंचाई है, फिर से वही बात है कि 50 कणी में 3 और यहाँ से कोण कितना बना, थीटा। तो किसी मीनार के आधार से 50 मीटर की दूरी, यानी इसकी दूरी क्या है यहाँ, और यहाँ से इसको उन्नतांश दिखाना है, उन्नयन कोण दिखाना है। अच्छा, उन्नयन कोण के लिए आपको बता दिया है कि ऊपर देखना होगा, और अवनमन कोण के लिए कहाँ देखना पड़ेगा, नीचे की ओर देखना पड़ेगा। फिर से देखिए, tan थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब है आपका 50 कणी में 3, आधार है 50, तो 50 50 कैंसिल, कणी में 3 टेन तीस साठ अंश का मान होता है। तो थीटा का मान क्या मिल गया हमको, 60 अंश। तो बहुत ही आसान है। पांचवें प्रश्न पे आते हैं, छठवें प्रश्न पे आइए। अब तो हम बिना चित्र के भी कर सकते हैं क्योंकि उसी टाइप के प्रश्न है भाई। जहां भी हम देख रहे हैं, एक मिनट, हम्म, आइए प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न नंबर छः, यानी छठवां प्रश्न देखते हैं। जिस समय 15 मीटर लंबे खंभे की छाया, ये खंभा और ये उसकी छाया 15 मीटर लंबा है और इसकी छाया 15 बटा कणी में 3 है। ध्यान दीजिएगा, 15 बटा कणी में 3 है, 15 कणी में 3 नहीं है। उस समय उन्नयन कोण क्या होगा? बहुत बढ़िया, तो tan थीटा बराबर लंब बटे tan थीटा बराबर लंब बटे क्या हुआ जी?
हाँ पंद्रह बटा करणी में तीन, तो टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा हमारा, पंद्रह बटा पंद्रह बटा करणी में तीन। तो ये करणी में तीन ऊपर चला जाएगा और पंद्रह पंद्रह कट जाएगा, मतलब यहाँ करणी में तीन आ जाएगा। तो टेन थीटा का मान कितना आ गया, टेन साठ अंश। क्यों भाई, तो थीटा का मान क्या दिखा आपको, साठ डिग्री। तो सही जवाब इसका क्या होगा, साठ डिग्री, ऑप्शन नंबर बी। आइए सातवें प्रश्न पे आते हैं। शब्दों का फेर होगा, हर क्वेश्चन में शब्दों का फेर होगा, शब्द से कभी ना घबराइएगा। वैसे तो क्वेश्चन को देख के जो बच्चे घबरा जाते हैं उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है कि वो शब्द ही नहीं पकड़ पाते। यदि एक उदग्र मीनार के साये की लंबाई, साया मतलब परछाई है, मान लीजिए एक मीनार है, हर बार वही चित्र बना रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मीनार क्योंकि सीधा ही खड़ा होगा, ये ऊंचाई है उसकी, मीनार के साये की लंबाई ऊंचाई का एक बटा कणी में तीन है। अगर ऊंचाई एच है तो इसका क्या है, एच बटा कणी में तीन है उसकी परछाई, ये रहा उसका थीटा। तो फिर से बताइए भाई, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, तो एच एच कैंसिल, कणी में तीन फिर ऊपर से चला जाएगा, और कणी में तीन टेन कितने अंश का मान होता है, साठ डिग्री का मान। सही जवाब है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जवाब देते रहिए। हाँ भाई, अगले प्रश्न पे आते हैं। अब देखिए, पर्वत टावर वृक्ष की ऊंचाई ज्ञात करना आपको प्रश्न में दिया रहेगा इस तरीके से। टाइप नंबर टू की बात कर लें, चलिए टाइप नंबर टू की बात करते हैं। आप लोग थोड़ा क्वेश्चन देख लीजिएगा। हम्म।
थोड़ा तेजी ले आइए इस क्वेश्चन को करने के लिए। क्वेश्चन टाइप नंबर टू पे हम बात कर रहे हैं पर्वत का या टावर का या वृक्ष की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए। तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि पहले फिगर सही से कंस्ट्रक्ट करते हैं। फिगर में पढ़ते चले जाइए। एक मीनार मैदान से ऊपर स्थित बिंदु पी से टूट गई है। मान लीजिए कोई मीनार है, ये मीनार है, रियल में तो ये मीनार ऐसी थी, लेकिन मान लीजिए कहीं से पी बिंदु से टूट गई है, यहाँ पी बिंदु है और यहाँ से ये टूट गई है। मीनार का ऊपरी सिरा बिंदु क्यू पर मैदान के साथ 60 डिग्री का कोण बनाता है। तो ये जो ऊपरी सिरा टूट कर आएगा, चलिए और थोड़ा सा इसको नीचे बनाते हैं, ठीक है। और ये भाग मान लेते हैं यहाँ से पी का यह भाग क्या है, टूट कर गिर गया है, यहाँ से ये टूट गया है पी। तो ये ऊपरी भाग मान लीजिए टूट कर कहाँ से आके जमीन से यहाँ लगा हुआ है, और कहाँ से टूटा हुआ, कहाँ पे लगा हुआ है, क्यू पे। मैदान के साथ 60 डिग्री का कोण बनाता है, यानी ये कोण कितना है भाई, 60 डिग्री का। साठ है तो 60 लिखें, क्या है थीटा लिख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। कितना डिग्री भाई, 60 डिग्री का कोण। बिंदु क्यू से के विपरीत दिशा में स्थित बिंदु आर से बिंदु पी के उन्नयन कोण, अच्छा बिंदु पी से विपरीत दिशा में, क्यू के विपरीत दिशा में, तो क्यू के विपरीत दिशा में यहाँ पहुँच जाते हैं और यहाँ से उन्नयन कोण अगर हम देखें तो ये कितना दिख रहा है, 30 डिग्री बिंदु आर से। अच्छा, ये बीच का भाग है। क्यू आर 180 मीटर है, क्यू और आर 180 मीटर है, तो मान लेते हैं अगर ये एक्स है तो ये 180 माइनस एक्स होगा, सही है। तो मीनार की कुल ऊंचाई कितनी है, तो पहले ऊंचाई यहाँ से एच निकाल लेते हैं और कुल ऊंचाई, चलिए कुल ऊंचाई कैपिटल एच मान लेते हैं। तो ये भाग कितना बचेगा, cap small capital H minus small H. तो यहाँ से capital H minus small H ही भाग, यही भाग तो टूट कर नीचे गिरेगा, यही टूट कर पी क्यू बनाएगा। तो मान ले, मानने जैसा जो भी बात था वो हम यहाँ से कर लिए। अब करने के लिए तो हमारे पास दो मेथड है, बाकी मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूँ जो कि एकदम बचपन से आप लोग करते हुए आए हैं और वही बात आपको समझ में भी आएगी। कुल ऊंचाई कैपिटल एच को निकालनी है तो सबसे पहले आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि इससे रिलेशन क्या बन रहा है। टेन साठ डिग्री, तो टेन साठ डिग्री बराबर लंब कितना है हमारा एच, आधार कितना है 180 माइनस एक्स, और यही टेन साठ अंश का मान होता है करणी में तीन। अगर कल को आपसे एच का मान पूछ लिया जाए तो आप क्या बताएंगे, एच का मान आपसे पूछ लिया जाए तो एच बराबर 180 करणी में तीन माइनस एक्स करणी में तीन। चूँकि एक्स, एक्स को गायब करना है तो यहाँ से एक ठो और मान ढूंढ लेते हैं, यहाँ से ढूंढ लीजिए, किसके लिए, टेन तीस के लिए। तो टेन तीस बराबर एच बटा एक्स, तो यहाँ से करणी में तीन आता है क्या, कि एक बटा करणी में तीन, एक बटा करणी में तीन, तो एक्स की जगह पर हो जाएगा एच करणी में तीन। तो ये मान आप उठाइए और इसे यहाँ रख दीजिए, तो एच, हाँ एच 180 करणी में तीन, और यहाँ से अगर हम एक्स करणी में तीन लिखें तो एच करणी में तीन लिखेंगे और करणी में तीन, यानी यहाँ से तीन एच मिला, करणी में तीन करणी में तीन तीन हो जाएगा, तीन एच माइनस में है इस तरफ आएगा तो प्लस हो जाएगा, यानी इधर चार एच हो जाएगा, एक सौ अस्सी करणी में तीन, तो एच बराबर आ जाएगा एक सौ अस्सी करणी में तीन बटे चार, चार चौक सोलह, दो चार पंचे बीस, पैंतालीस करणी में तीन आ गया। ये हमारा क्या आ गया, स्मॉल एच आया है। देखिए ऑप्शन में आपको स्मॉल एच का भी वैल्यू दिया गया है, लेकिन ये सही नहीं है। अगर ये पैंतालीस करणी में तीन है तो यक्स हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ से यक्स देखें तो पैंतालीस करणी में तीन गुना करणी में तीन, तो पैंतालीस तीन यहाँ क्या होता है एक सौ पैंतीस, हाँ एक सौ पैंतीस, तो यानी ये भुजा हमारी कितनी है एक सौ पैंतीस है और ये कितना है पैंतालीस करणी में तीन है। तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो ये भी भुजा आ जाएगी आपको। आ, इसका वर्क कर दें, इसका वर्क कर दें, वैसे तो ऑलरेडी इतना लंबा हो जाएगा।
हम्म, एक और दिमाग लगा सकते हैं भाई, टेंस साइन साठ लगा दें। हाँ साइन साठ ज़्यादा अच्छा पड़ेगा, बहुत सही। पाइथागोरस से अच्छा है कि साइन साठ लगा दें। साइन साठ लगाएंगे तो एच अपान ये लंबाई पी क्यू आ जाएगी, और साइन साठ अंश का मान होता है कर्ण में तीन बटा दो, तो पी क्यू बराबर हो जाएगा टू इंटू एच। एच का मान कितना है भाई, पैंतालीस कणी में तीन बटा दो, नहीं बटा कणी में तीन, तो कणी में तीन कणी में तीन कटा नब्बे आ गया। तो नब्बे और पैंतालीस, ये इसमें से पैंतालीस कॉमन ले लीजिए, तो पैंतालीस बाहर दिख रहा है, कणी में तीन प्लस दो, मुझे तो यही ऑप्शन सही दिख रहा है, मुझे तो क्या ये सही है। ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेशन इसमें बढ़ा है। मेथड एक और है जो शॉर्टकट मेथड है, आप डायरेक्टली उसको देख के कर सकते हैं, लेकिन उस मेथड को मैं अभी नहीं बता रहा हूँ चूँकि आपकी शुरुआती लर्निंग प्रोसेस है, और बेटा लर्निंग प्रोसेस में हमें कभी जल्दीबाजी नहीं दिखानी चाहिए, एकदम बेसिक से पहले चलना चाहिए। तो ये आज का दसवां क्वेश्चन है। किसी मीनार के आधार से 40 मीटर की दूरी पर, तो चलिए एक मीनार बना लेते हैं और उसके आधार से, इसका आधार कहाँ है, यहाँ है, इससे 40 मीटर की दूरी पर की कोई बिंदु है यहाँ पे। हाँ, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं। हाँ, यहाँ थीटा कोण बनाते हैं। उन्नयन कोण 60 डिग्री है। अच्छा, इस थीटा का वैल्यू कितना है, 60 डिग्री, तो ये पक्का 90 है और ये बचा खुचा 30 है। मीनार की ऊंचाई बताइए, एकदम सिंपल है, इससे सिंपल कोई क्वेश्चन हो नहीं सकता। टेन साठ डिग्री बराबर एच बटा चालीस, और टेन साठ की वैल्यू होती है कणी में तीन, तो एच की वैल्यू आ जाएगी चालीस कणी में तीन। क्या कह रहे हैं, क्या जवाब है, बहुत बढ़िया, बहुत खूब। तो आज के लिए इतना ही रखा जाए, एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं। चलिए एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं। सॉरी, दसवां क्वेश्चन ये रहा। जमीन के तल पर खड़ी चट्टान, जमीन के तल पर खड़ी एक चट्टान के पाद से, मान लीजिए ये चट्टान है और इससे पाद बन रहा है। पाद मतलब क्या होता है, पैर।
एक चट्टान मान लीजिए ये खड़ी है और एक सौ उनतीस मीटर पर खड़ी चट्टान के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस डिग्री है, यानी एक सौ उनतीस दूरी जाएंगे तो यहाँ पे थीटा का मान कितना है, तीस डिग्री है। चट्टान की ऊंचाई क्या होगी, एच। तो tan तीस डिग्री बराबर लंब बटे कर्ण, तीस डिग्री का मान होता है एक बटा कर्णी में तीन, एच बराबर एक सौ उनतीस बटा कर्णी में तीन। अगर नहीं दिख रहा है तो इसको क्या करिए, कर्णी में तीन से ऊपर नीचे गुणा कर दीजिए तो ये तीन हो जाएगा। तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ, यानी तिरालीस कर्णी में तीन। आपको दिख रहा है ऑप्शन नंबर बी। ठीक, देखते हैं पीडीएफ में एक आध क्वेश्चन और हो तो एक आध क्वेश्चन और करा देते हैं। चलिए नहीं, पीडीएफ खाली है। हाँ चलिए बेटा, आज आपके लिए दस क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे हैं और इन सब क्वेश्चन को आप सॉल्व करिएगा, देखिएगा बढ़िया से। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिगना में, जिगना में कोचिंग स्टार्ट हो गई है। स्थान कहाँ है? Malkhan, Malkhan gym centre, gym centre नीचे अंडरग्राउंड में जिम सेंटर है और जिम सेंटर और ऊपर के हॉल में, बड़े हॉल में आपका गुरुकुल क्लासेस चलता है। ठीक है, जिगना में टाइमिंग क्या है बेटा? टाइमिंग आपकी आठ बज के तीस मिनट है, सुबह के आठ बज के तीस मिनट वहाँ की टाइमिंग है। आप लोग जितने भी हैं क्षेत्र के पास में वहाँ आके अपनी क्लास, ऑफलाइन क्लास ले सकते हैं। अच्छा, दूसरी क्लास कहाँ है भाई? दूसरी क्लास आपकी हरगढ़ में है। हरगढ़ में कहाँ है? माँ मैरिज हॉल, माँ मैरिज हॉल, मैरिज हॉल है, बड़ा सा हॉल है जिसे आप लोग आसानी से उसमें बैठ सकें। अच्छा, वहाँ की टाइमिंग क्या है, समय क्या है? वहाँ पर समय है बेटा सुबह के ही, सुबह के दस बजे, सुबह दस बजे से। ठीक है, ये क्लासेस आपकी स्टार्ट हो गई हैं ग्यारह फरवरी से ही, ग्यारह फरवरी से ही, मौनी अमावस्या के दिन से ही प्रारंभ हो गया है दोनों ब्रांचेज में, हरगढ़ में भी और जिगना में भी। तो हरगढ़ और जिगना में दोनों जगह स्टार्ट है। बाकी आपको चेहरा में Maa Archana public school, Maa Archana public school, Public school. यहाँ पर कहाँ मिलेगा आपको क्लास? यहाँ पर Maa Archana Public School में आपको क्लास मिलेगी सुबह। यहाँ की टाइमिंग क्या है बेटा? यहाँ सुबह है छः बज के तीस मिनट से, ठीक है, सुबह छः तीस से। तो आप लोग जिनके पास जहाँ नज़दीक पहुँच रहे हैं, जहाँ पर भी आप पहुँच सकें, वहाँ जल्द से जल्द क्लास ज्वाइन कर लीजिए। हाँ, जिगना में हरगढ़ और जिगना में दोनों ही नई बैचेज हैं, वहाँ पे आप ज्वाइन करिए। ओके, चलिए, तो आज की ये जानकारी आपके लिए थी और सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि ये जानकारी सब दूर दराज उपस्थित जितने भी बच्चे हैं उन तक इस बात को आप पहुंचाइए, ठीक है। और ये सूचना इम्पोर्टेंट है, जो ऑफलाइन बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बच्चे यहाँ पहले से ही मांग कर रहे थे कि सर कहाँ कहाँ क्लास चलेगी, कैसे चलेगी, तो इसकी जानकारी आपके लिए उपलब्ध है यहाँ पे। और जिसको जो भी यहाँ आसपास में भी अगर आप ब्रांचेज हमारा खुलवाना चाहते हैं गुरुकुल क्लासेस का अपने स्थान पे अपने नज़दीक में, तो वहाँ से आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और वहाँ की प्लेसेस आप डिसाइड करिए, हमारी पूरी टीम वहाँ पहुँचेगी और आपको सिलेक्शन दिला के रहेगी, ठीक है। हाँ, मेरा प्रयास यही रहा है बेटा कि हाँ गांव में भी इन सब चीज़ों की सुविधाएं उपलब्ध कराई जा सकें, जिससे कि सभी बच्चे सेलेक्ट हो सकें। और जैसा कि आप लोगों ने अभी देखा भी है, जो रिसेंटली दो रिज़ल्ट आए हुए हैं, आनंद कुमार और अतुल कुमार, एसएससी जीडी में दोनों बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। आप देखे भी होंगे फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ पर भी। तो इसके लिए मैं उन दोनों बच्चों को फिर से बधाई देता हूँ और जितने भी बच्चे गुरुकुल क्लासेस से जुड़े हुए हैं उनके लिए शुभकामना व्यक्त करता हूँ कि आगे भी वे मेहनत करते रहें और सिलेक्शन देते रहें। अच्छा, जिनको जहाँ प्रॉब्लम भी है तो ये दो नंबर हैं, निन्यानवे छत्तीस नौ सौ साठ चार सौ बारह, ये एक नंबर है और दूसरा नंबर है चौरानवे तिहत्तर आठ सौ पचास नौ सौ नौ। दोनों नंबर पे आप कॉल से बचिएगा, बहुत ज़रूरी हो तभी कॉल करिएगा, बाकी आप इस पर व्हाट्सअप कर लीजिए, मैसेज कर लीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। इन दोनों नंबर पे हमारी टीम आपको कनेक्ट कर लेगी। चलिए आज की क्लास यहीं पे कंप्लीट करते हैं। Good night.